तो देश के नए विदेश मंतरी एस जयाशंकर को आपने पहले बहुत ज़ादा तो नहीं सुना होगा क्योंकि पहले वो देश के विदेश सचिव के पतपर थे और विदेश सेवा के अधिकारी कम ही बोलते हैं जरूरत ना हो तो नहीं भी बोलते उनके चुप़े के भी एक अलग ही मायने होते हैं लेकिन अब जब की मुदी सरकार में वो देश के विदेश मंतरी बनाए गये हैं तो उन्हें सुनने का मौका आया है कल विदेश मंतरी जैशंकर बोले और फिर खुल कर बोले और सबसे एहम बात तो उन्हें ने कहीं कि वो ये कि पिछले पांच साल में दुनिया भर में भारत का कद बढ़ा है और एशियाई देशों में राश्च्रबाद नए आत्मविश्वास की पहचान बना है पांच साल में दुनिया ने माना हिंदुस्तान का दम राश्च्रवाद ही जुबान मेरा देश महान याद कीजिए अपरेल 2015 यमन चार हजार भारतिये फंस गए थे तब सबसे बड़ा रिसकी ओपरेशन चला कर हिंदुस्तान में अपने एक-एक नागरिक को देश सुरक्षित पहुँचाया था याद कीजिए सुडान जब 2016 में 600 भारतियों को दक्षिन सुडान से बचा कर लाया गया था याद कीजिए दिसंबर 2014 एराक में फंसी 46 भारतिये नर्सों को सुरक्षित देश वापस लाया गया था पिछली सरकार में विदेश मंत्री सुष्मा स्वराज का एक ट्वीट दुनिया के किसी भी कोने में मुश्किल में फंसे भारती के लिए उमीद की किरन बन गया विदेश मंत्री S. जैशंकर ने जब विदेश मंत्राले की छवी बदलने की बात कही तो उनके जहन में भी यही सब बाते रही होंगी विदेश मंत्री S. जैशंकर ने कहा कि आज के दौर में आर्थिक बतलावों को अमल में लाने के लिए विदेश नीती की भी एहम भूमिका होगी विदेश मंत्री ने कहा कि उदारी करन के कमजोर पढ़ने की एक वज़े दुनिया के कई देशों में राश्ट्रवाद का उभार भी है बीते 20 सालों में दुनिया की अर्थ विदस्ता में बड़ा बदलाव आया है सभी मंत्रालों के समन्वे पर पीए मोदी का जोर है भारत का रुत्वा दुनिया में बीते 5 वर्शों में बढ़ा है सवाल ये है कि क्या मोदी सरकार का दूसरा कारेकाल देश को वाकई दुनिया में महाशक्ती के तौर पर स्थापित कर पाएगा हमारा देश विश्व के फलक पर एक महाशक्ती बन कर उपरेगा और भारत माता को जो उचित सन्मान विश्व के अंदर मिलना चाहिए वो उचित सन्मान मोदी जी के नेत्रूत हम निस्चित प्राप्त करेंगे वेदेश मंत्री ने आज जो कुछ कहा वो एक तरह से बदलते भारत की गवाही है ब्योरो रिपॉर्ट जी मीडिया